कि नमस्कार दोस्तों मैं लुज सक्रास किसान जी चैलल में आपका हार देखा करते हूं कि आज हम आपको बताएंगे कि लेवन गास का पाउदा किस तरह से प्रॉपर तरीका से खेती क्या जाता है और खासा कराज हमारे साथ है यह किसान जो कि सोराई मुंदा जो कि इस जगा पे अपना लेवन गास लगाए हुए है तो प्रोपर तरीका से आपको बताएंगे किसे देख सत्या की बहुत सारे किसान यहाँ पर किस तरह से ओधे की क्रोपिन कर रहे हैं और इसकी कटाई और खासकर उसको प्रोपर तरीका सुन्गों निकाला जा रहा है किस तरह से किस तरह से किसान पुरा बंच है वो जो बंच को अलग अलग पर तरीका से पूदे को अलग करते हैं यह किसान पिस तरह से मिताल रहा है इसे शैड में नखा जाता है और हम आपको बताएंगे कि किस तरह से सेपरेट क्या गया है इस कोदा को ये बंचे से अलग हुआ है कोदा के यूँद्र से अलग है इसा तोपर तरिका से अलग है ता कि इसे लगानें में असानी हुआ और इसे खासकर लगाने समय यह ध्यान रखना चाहिए कि हमें इसे अलग करना बहुत ही ज़रूरी है क्यांकि इसे अलग करने का तरीका आपको मैं बताता हूं कि कभी भी कभी भी पौधे के ऊपर इस तरह से ना पकड़ें कि इससे यह जो पोर्चन है यह पौधे की नीचे Punkte यह जड़ वालत यह तो हम इसे इस तरह सब्कोड़ेंगे इस पख्ड़ेंगे इस तरह सब्क्राइब है क्यों सब्सक्राइब हो जी है और जब लगाएं जो हमारा भू गोना होता है इसके बारे मताना चाहेंगे स्काइब स हमाल कुशन बढ़ा का किसान बटाना चाह чис थमक्लडें किस तरह से लगा जाता सकत्तोम है स्लाइब के बटा से सिर्ग है क्यों से डाला बटा üzerine, किस तरह नहीं है हमेद इस कि आढारों इस बीजिए दो ने डालाकिन दणड़ से समारी यह होता है 60 cm और यह पाउधा का डिस्टेंस है यह 45 cm इसे लगाया जाता है यह की तरह से लगा रहा देख सकते हैं आप यह की तरह से लगा है यह की तरह से लगाया जाता है किसानों भाईयों मैं पत्राण चाहूए कि यह जो पाउधा लगा हुआ है यह मात्र एक सटेड़ इंच अंदर गया ठीक है तो इसका ध्यान रखिए इससे जादा अंदर भी डालें इसे एक सटेड़ इंच ही अंदर डाला है मिंटी में यह काफी अच्छा प्रपर तरिगा किसान भाई में यह से अंदर यह किस तरह से फूराइस लग चुका है और यह से हम इसे लगाते हैं उसके बाद रंप इसमें पानी चुड़ते हैं कि इसे बहुत जरूरी है जब भी से लगाएं लगाने के उपरान तूरंत इसमें पानी दिया आता है किसान वाई आप देख सकते हैं कि जो यह पौधा है यह लगने के बाद मादर तीन मेना का पौधा है इसमें देख सकते हैं जो स्लिप्स जो त्यार हुआ हुआ है हमारा यह 30-35 स्लिप्स त्यार हुआ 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 है मादर तीन मेना में अब देख सकते हैं कि यह पाइटी से चारीज स्लिपसेश में और अब देख सकते हैं कि यह यह जो हमारा बंक्तियार हुआ है यह इतना बड़ा है कुछ कट चुका है यहां पर यह लगभग साथ से सत्तर इसमें प्लिस निकल सकते हैं पिर आप इससे बड़े बंग जो कि हमारा एक साल हो चुका है इसमें लगभग डेढ़ सो दो सो से पलस इसमें अराम से इसमें निकल जाते हैं आप देख सकते हैं कि यह हमारा इसमें आई ठीक है धन्य बाद बोल दो अब भूलो धन्यवाद तो किसान वाई हो बस इतना ही और किसान चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पसंद आए तो लाइक कीजिए और कुछ कमेंट भी कीजिए अगर यह वीडियो आपको पसंद आता है तो अपना कमेंट जरू लिखे ताकि हम तक पहुंचे और हम